नमस्कार, Sehatnama with Rajinder में आज बात होगी महिलाओं में होने वाली कॉमन प्रॉब्लम रसौली यानी सिस्ट पर। और आज इस विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर गायनेकोलॉजिस्ट और infertility specialist doctor Lavleen Sodhi. बहुत बहुत स्वागत डॉक्टर सोढी हमारे इस शो में।
Thank you.
आज बात करेंगे रसौली पर, जो महिलाओं और लड़कियों में बहुत कॉमन है। सबसे पहले तो मैं जानना चाहूंगी कि कारण क्या है रसौली होने के।
Rajinder, बहुत अनेक तरह की रसौलियाँ होती हैं, है ना? और रसौली नाम से ही लोग अक्सर डर जाते हैं। हालांकि शरीर के अंदर कई बारी रसौलियाँ बनती हैं और अपने आप से भी ख़त्म हो जाती हैं, खास करके जो सिस्ट है, है ना। पहले तो मैं बताना चाहूँगी कि सिस्ट क्या चीज़ है, जो कि अक्सर लोगों को पता नहीं होता। सिस्ट यानी कि पानी वाली रसौली। कोई भी रसौली जो गुब्बारे की तरह, जैसे हमारे होली का गुब्बारा होता है जिसके अंदर पानी है या ब्लड है, खून भी हो या कोई और भी फ्लूइड चीज़, कोई तरल चीज़ है, तो उसको हम सिस्ट कहते हैं। तो सिस्ट शरीर में के किसी भी भाग में बन सकती है, ब्रेन में, आँख में, लिवर में, किडनी में, लंग्स में, यूट्रस में, ओवरी में। तो किसी भी भाग में अगर शरीर के इस तरह की पानी वाली कलेक्शन हो जाती है उसको हम सिस्ट बोलते हैं ना। तो ओवरीज में अक्सर यंग एज में सिस्ट बन जाती हैं। वो क्यों होती है? हर महीने अंडा बनता है, कई बारी अंडा ट्रैप हो गया, ओवरी से छूटा नहीं, तो वो उससे जो है वहाँ पे उसका साइज़ बड़ा होते होते एक सिस्ट का रूप ले लेता है। लेकिन कुछ ही टाइम में वो सिस्ट जो है बॉडी उस पानी को एब्जॉर्ब कर लेती है और वो अपने आप से भी ख़त्म हो जाती है। इस दौरान कई बारी गलत डॉक्टर या जो क्वैक हैं उनके पास लेडीज़ पहुंच जाएं तो वो बहुत डरा देते हैं, आपकी बॉडी में सिस्ट बन गई जी, आपको तो ऑपरेशन कराना पड़ेगा।
rasauli का नाम सुनने से ही डर लगता है।
हाँ, लेकिन ऐसी बहुत सारी सिस्ट जो है, खास करके जो सिस्ट पाँच छः सेंटीमीटर्स के साइज़ से कम हो, उसका खतरा नहीं होता है। दूसरी है पॉलीसिस्टिक ओवरीज, उसमें भी लोग कई बारी डर जाते हैं कि जी ये तो सिस्ट बन गई। पॉलीसिस्टिक ओवरीज हालांकि कुछ नहीं है, ओवरीज में अंडे बन रहे हैं जो कि बहुत ज़्यादा बनने शुरू हो जाते हैं जब, तो फिर उनको जो है पॉलीसिस्टिक ओवरीज कहा जाता है। वो रसौलियाँ है ही नहीं। तो दूसरी टाइप की जो रसौलियाँ बहुत कॉमन होती हैं वो होती हैं फाइब्रॉइड्स। तो फाइब्रॉइड्स जो ठोस रसौलियाँ होती है, जैसे मांस की गांठें बन जाती हैं, तो इनके अंदर भी कैंसरस चेंज होने के चांसेस बहुत ही रेयर होते हैं। हज़ारों लेडीज़ को फाइब्रॉइड्स होंगे लेकिन कैंसर किसी एक को होगा। और जो ये फाइब्रॉइड्स इतने कॉमन है कि अगर हम सपोज़ सौ लेडीज़ रैंडम कोई भी जिनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, सौ लेडीज़ का अल्ट्रासाउंड करते हैं जो लेडीज़ की उम्र है चालीस से पचास साल के बीच में, तो सौ में से कम से कम तीस या चालीस को फाइब्रॉइड्स होंगे अल्ट्रासाउंड में जो नज़र आ जाएंगे।
हम्म हम्म। सिम्टम्स होते हैं, कुछ लक्षण होते हैं?
इनके लक्षण होते हैं, लेकिन अक्सर वो लक्षण तब आते हैं या तो रसौलियाँ बहुत बड़ी हो जाती हैं, फाइब्रॉइड्स बहुत बड़े होते हैं, या फिर अगर फाइब्रॉइड्स यूट्रस के अंदर की साइड बन जाते हैं, ठीक है ना।
हम्म।
तो अंदर की साइड जब यूट्रस के अंदर फाइब्रॉइड्स बनते हैं तो वही एरिया है जहाँ से पीरियड्स में ब्लीडिंग होती है, तो फिर हैवी पीरियड्स आने शुरू हो जाते हैं। तो फाइब्रॉइड के सबसे कॉमन सिम्टम होता है जो वो होता है जब हैवी पीरियड्स होते हैं या पेनफुल पीरियड्स भी होने लगते हैं। तो ऐसे हालत में हाँ ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ सकती है, आगे इलाज की ज़रूरत पड़ सकती है, दवाइयाँ हम दे सकते हैं जिससे ब्लीडिंग कम हो जाए। लेकिन अक्सर ये जो है रसौलियाँ, फाइब्रॉइड्स जो हैं दवाइयों से रिड्यूस नहीं होती हैं।
हम्म।
तो अगर इनका साइज़ बहुत ज़्यादा है, हैवी ब्लीडिंग हो रही है, कंसीव करने में प्रॉब्लम हो रही है, किसी को बार बार मिसकैरेज हो रहा है, कुछ इस तरह की प्रॉब्लम्स हो रही हैं, तो फिर हमें ऑपरेशन करके इनको निकालने की भी ज़रूरत पड़ सकती है। लेकिन अगर ऐसा कुछ नहीं है तो इनको इग्नोर किया जा सकता है, सालों साल तक भी पड़ी रहे तो इनका इनके अंदर कैंसरस चेंज नहीं होता, और जब पीरियड्स बंद हो जाते हैं तो ये अपने आप से श्रिंक हो जाती है।
ओके, तो हर रसौली का की सर्जरी की ज़रूरत नहीं होती है?
बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं।
हम्म। मतलब आप अगर कोई प्रॉब्लम जा रही है उसके बाद ही आप सर्जरी की सलाह देती हैं?
हाँ जी, तो जब ओवेरियन सिस्ट जैसे होती है, एक तरह की सिस्ट जो कि यंग एज में बहुत कॉमन है वो होती है एंडोमेट्रियोटिक सिस्ट। उसमें क्या होता है कि जब पीरियड्स की ब्लीडिंग होती है, ये मैं आपको मॉडल पे बताती हूँ, तो पीरियड्स में जब ब्लीडिंग होती है तो नॉर्मली ये यूट्रस के अंदर इंटरनल कैविटी से ब्लीडिंग जो है बाहर निकल जाती है। कई बारी इसी तरह की लेयर अंदर यूट्रस के यूट्रस के बाहर भी ओवरीज में, ट्यूब्स में, दूसरी दूसरी जगह में बन जाती है। अब ये जो लेयर है ये तो क्लियर हो जाएगी ब्लीडिंग के साथ क्योंकि इसका बाहर निकास का रास्ता है, लेकिन इसी तरह की लेयर अगर यूट्रस में, ओवरीज, यूट्रस के बाहर ट्यूब्स या ओवरीज में बन जाती है तो उसका उस ब्लीडिंग का बाहर आने का रास्ता नहीं है। तो जब पीरियड्स आते हैं ऐसी लेडीज़ को ब्लड अंदर ही अंदर इकट्ठा होता रहता है, बहुत पेन होती है पीरियड्स पे, ये अंदर जब ये गंदा ब्लड इकट्ठा होता रहता है, खून इकट्ठा होता रहता है, ये खून वाली भर के रसौलियाँ या सिस्ट बन जाती हैं। तो इनको अक्सर निकालना पड़ता है क्योंकि एक तो इनसे पेन बहुत होती है, दूसरा ये अंदर जो ब्लड है ये यूट्रस को, ट्यूब्स को डैमेज करता रहता है।
हम्म।
तो अक्सर लेडीज़ को जब एंडोमेट्रियोटिक सिस्ट बन जाती है तो कंसीव करने में प्रॉब्लम होती है।
ओके,
तो यंग एज में ज़्यादातर सिस्ट या तो इस तरह की होती है एंडोमेट्रियोटिक, जिनके फर्टिलिटी के साथ इशू आता है कि कंसीव करने में प्रॉब्लम होती है, इसलिए सर्जरी करने के लिए अगर कंसीव नहीं कर पा रहे हैं तो हटाना ज़रूरी है।
तो इसलिए सर्जरी करके हटाना ज़रूरी है। हम्म।
अगर इस तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है तो कुछ भी हटाने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
लेकिन अगर ये सिस्ट्स का साइज़ बहुत बड़ा हो जाता है तो आ, खास करके अगर टेन सेंटीमीटर्स के आसपास हो जाए तो फिर हमें डर होता है कि इनमें कैंसर हो सकता है।
हम्म। तो वाटरी हो तो भी रिमूव करना पड़ता है।
हाँ, दस सेंटीमीटर से ऊपर साइज, या अगर जो ओवरी की सिस्ट की हम बात कर रहे थे ना, ओवरीज में सिस्ट है लेकिन उनके अंदर साथ में कोई सॉलिड एरियाज भी हैं, फिर हमें शक जाता है कि इनमें कैंसर हो सकता है।
हम्म। हम्म।
ठीक है,
तो उस हालात में आप उसे रिमूव करने की सलाह देते हैं।
उस हालात में फिर उनको रिमूव करना ज़रूरी बन जाता है। और जो लेटर एज में जाके रसौलियाँ बनती हैं, फोर्टी फाइव, फिफ्टी या मेनोपॉज के बाद में, उनमें ज़्यादा चांस होता है कि कैंसरस चेंज हो सकता है।
हाँ।
या फिर जिन लेडीज़ की फैमिली हिस्ट्री होती है, खास करके ओवरी के कैंसर की जब फैमिली हिस्ट्री होती है कि उनकी मदर, मौसी या बुआ या किसी को फैमिली में पहले ओवरी में कैंसर रह चुका है, तो उनमें ज़्यादा चांस होता है कि अगर सिस्ट बन रही है तो फिर ये कैंसरस भी हो सकते हैं।
हम्म। तो रसौली, Okay, cyst या रसौली कैंसर में कैसे तब्दील हो जाती है?
उसमें we have to be careful. अक्सर जो कैंसरस चेंज नहीं होता है, कैंसर वाली रसौली शुरू से ही कैंसरस होती है, ठीक है ना।
हम्म हम्म। डायग्नोस कैसे होता है कि ये ये हार्मफुल नहीं है और ये हार्मफुल होगी?
डायग्नोज अल्ट्रासाउंड में अल्ट्रासाउंड में फीचर्स पता लग जाते हैं, ठीक है ना।
हम्म।
जैसे कि मैं बता रही हूँ कि सॉलिड एरियाज हैं या बहुत रैपिडली बढ़नी शुरू हो जाए किसी की रसौली, महीनों में या हफ्तों में ही साइज़ बढ़ बढ़ता चले जाए, या फिर वो पेट के अंदर पानी इकट्ठा हो जाता है। ओवरी के कैंसर में अनफॉर्चुनेटली सिम्टम्स कई बारी आते ही नहीं।
ओके।
सिम्टम्स किस तरह के आएंगे कि पेट फूल रहा है, अक्सर लेडीज़ को लगेगा गैस्ट्राइटिस हो रहा है, एसिड बन रहा है, ब्लोटिंग हो रही है, तो वो एसिडिटी का ट्रीटमेंट, गैस्ट्राइटिस का ट्रीटमेंट लेते रहते हैं और इधर रसौली बढ़ते बढ़ते कई बारी फैल भी जाती है, it's cancerous जो चेंज हो जाती है।
ब्लोटिंग,
तो इस तरह के सिम्टम्स कुछ भी आए या अपने रेगुलर हेल्थ चेकअप्स कराना इसीलिए ज़रूरी होता है। हालांकि जो यूट्रस का कैंसर है उसके सिम्टम्स बहुत जल्दी आते हैं। तो यूट्रस का यूट्रस के जो कैंसर के सिम्टम्स होते हैं, एक तो इर्रेगुलर ब्लीडिंग, ठीक है ना, टाइम मतलब पीरियड के अलावा आगे पीछे ब्लीडिंग होनी शुरू हो जाती है, या डिलेड पीरियड्स आ रहे हैं, जिन लेडीज़ को हमेशा बहुत सालों साल तक पीरियड्स लेट आते हैं, यूट्रस की इंटरनल लेयर जो है टाइम टू टाइम शेड नहीं होती है, पीरियड नहीं आता, तो कई बारी वो लेयर इतनी ज़्यादा थिक हो जाती है कि उसके अंदर कैंसरस चेंज हो जाता है।
क्या सिम्टम्स होते हैं? हम्म। ड्यूरिंग पीरियड्स
तो फिर इस तरह का सिम्टम होगा कि पहले पीरियड लेट आते रहेंगे और फिर लेट आते आते जब डिलेड पीरियड आएगा बहुत हैवी ब्लीडिंग होगी, या पीरियड के बगैर आगे पीछे ब्लीडिंग होना, या एक बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम है पोस्ट मीनोपॉजल ब्लीडिंग, कि जब मेनोपॉज हो गया, पीरियड्स बंद हो गए, उसके बाद फिर से अगर पीरियड्स आने लगे या ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाए, वो भी कैंसर की निशानी होती है। और एक है पोस्ट कॉइटल ब्लीडिंग, यानी कि इंटरकोर्स के बाद ब्लीडिंग, जो यूट्रस का बिल्कुल नीचे वाला पोर्शन है उसको कहते हैं सर्विक्स, जो बच्चेदानी का मुंह आम भाषा में कहते हैं। तो सर्विक्स में अगर रसौली हो तो Foul smelling discharge, blood stain discharge या इंटरकोर्स के बाद ब्लीडिंग होना कॉमन सिम्टम्स है। तो क्योंकि ब्लीडिंग से जल्दी इंडिकेशन मिल जाता है तो यूट्रस की रसौली के सिम्टम्स आ जाते हैं। अगर लेडीज़ इग्नोर ना करें तो बड़ी जल्दी पता लग जाता है।
हम्म, यानी कि अगर ऐसे सिम्टम्स नज़र आते हैं तो तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए और चेकअप कराना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, इसमें एक मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ Rajinder बात करना चाहूँगी पैप स्मीयर टेस्ट के बारे में।
हम्म, किस एज में आप सजेस्ट करती हैं?
तो pap smear test pap smear test all over the world is suggested after the age of 29 years. ठीक है, उनतीस साल से पहले कैंसर सर्विक्स का चांस कम होता है। तो 29 इयर्स के बाद में हर तीन तीन साल के बाद में सभी लेडीज़ को अपना रूटीनली पैप स्मीयर टेस्ट कराना चाहिए। पैप स्मीयर टेस्ट क्यों कराना चाहिए?
कैंसर का पता चलता है?
जी, तो जो यूट्रस के सर्विक्स के कैंसर का, तो सर्विक्स का कैंसर जो एक बहुत यूनिक कैंसर है क्योंकि ये बहुत स्लो ग्रोइंग कैंसर होता है, ये धीरे धीरे बनता है, सालों साल में डेवलप होता है।
सर्विक्स के कैंसर का।
तो इस दौरान पैप स्मीयर टेस्ट बड़ा सिंपल टेस्ट है, पेनलेस टेस्ट है, इस सस्ता भी है।
हम्म
तो उससे हम डायग्नोज कर लेते हैं कि ये कैंसर अभी प्री कैंसरस स्टेज में है या बहुत अर्ली स्टेज में है। उस समय इसका सौ परसेंट जो है इलाज है, कामयाब इलाज है और इजी इलाज है।
हम्म
तो उस स्टेज में पकड़ा जाए तो फिर प्रॉब्लम ही नहीं है क्योंकि उसका क्योर है, क्योंकि डर तो यही है ना।
एक बार फिर, हाँ, एक बार फिर मैं सिस्ट पर बात करना चाहूँगी। कई बार यूटेरस में सिस्ट होता है, उसके साथ डॉक्टर सलाह देती है कि ओवरीज भी रिमूव कर देंगे, तो क्या ये सही है?
एक्चुअली पेशेंट्स को भी कई बार एप्रीहेंशन होता है कि आज तो मेरा यूट्रस रिमूव हो रहा है, अभी आज मेरे यूट्रस में रसौलियाँ हैं, कल को ओवरी में बनेंगी तो ओवरी भी निकाल दो, जो कि गलत है। ठीक है ना?
हम्म, ऐसा नहीं कि यूटेरस में सिस्ट है तो ओवरीज में भी होगी,
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। तो यूट्रस की अगर रसौली है, सपोज फाइब्रॉइड्स है, तो यूट्रस को ही रिमूव करना चाहिए। हाँ, अगर सपोज यूट्रस का कैंसर है तो फिर डर होता है कि वो कैंसर ओवरीज तक भी फैल गया होगा या फैल सकता है, तो उस हालत में।
फैल ना जाए।
लेकिन अगर नॉन कैंसरस रसौली है, यूट्रस में रसौली है, तो यूट्रस ही निकाला जाएगा क्योंकि ओवरीज का फंक्शन होता है। अक्सर लेडीज़ को ऐसा होता है कि अब मेरे को यूट्रस निकल गया तो पीरियड्स तो आएंगे नहीं, तो मैंने ओवरीज को क्या करना है, मुझे बच्चा तो और करना नहीं, मुझे ओवरीज को क्या करना है। लेकिन ओवरीज का एक बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है हॉर्मोन्स बनाने का। ये हॉर्मोन्स वो हैं जो एक लेडी को यंग रखते हैं, वो एक लेडीज़ की सेहत को सेहतमंद रखते हैं, है ना। खास करके हमारी जो बोन्स हैं, बोन्स में जो कैल्शियम है उसको जमा करके रखते हैं। तो जब लेडीज़ को पीरियड्स बंद हो जाते हैं, मेनोपॉज हो जाता है या हम ओवरीज़ को निकाल देते हैं, तो ये हॉर्मोन्स कम हो जाते हैं और बॉडी में जो है अनेक तरह की वीकनेस आनी शुरू हो जाती है, खास करके बोन्स में। बोन्स वीक हो जाते हैं तो ज़रा सा गिरे नहीं तो फ्रैक्चर हो गया, इस तरह की प्रॉब्लम्स फिर आनी शुरू हो जाती हैं, है ना। प्लस बाकी सेहत भी, हमारी स्किन, हमारे बाल, हमारे आई साइट, सब चीज़ों में जो यूथफुलनेस है वो ईस्ट्रोजन हार्मोन से है। तो ये ईस्ट्रोजन हार्मोन तो ओवरी से आएगा, तो अगर हम उसको टाइम से पहले इन हार्मोन्स को कम कर देंगे तो वही ओल्ड एज की चेंजेस पहले आ जाएंगे।
यानी कि कोई भी पेशेंट जिसे सिस्ट है वो खुद भी डॉक्टर से पूछ सकता है, इतना अवेयर हो कि, कि, कि क्या ये फाइब्रॉइड है
हम्म क्या इसमें सिस्ट है?
या फिर ये वाटरी सिस्ट है।
यस, तो वाटरी सिस्ट जो है उसमें कैंसर होने के चांसेस बहुत कम होते हैं, ठीक है ना।
हम्म हम्म
जो ओवरी में भी जो वाटरी सिस्ट रहती है उसके कैंसर होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। फाइब्रॉइड्स में भी कैंसर होने के चांसेस कम होते हैं, लेकिन जो ओवरीज में सिस्ट होती है, जो सॉलिड ओवरीज, जो ठोस जो सिस्ट बनेगी ओवरी में, उसके अंदर कैंसर होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं।
हम्म। अच्छा, कोई भी ऐसा तरीका नहीं कि कुछ बचाव किया जा सके जिससे सिस्ट हो ही ना?
वेरी वैलिड। सिस्ट तो इतनी चिंता वाली चीज़ नहीं है, है ना, हो भी जाए।
हम्म।
हमें डर है कैंसर का, और ख़ास करके यूट्रस के कैंसर के लिए। एक तो हम पैप स्मीयर टेस्ट की बात कर रहे थे कि अगर हो भी जाए जल्दी पता लग जाए और उसका हंड्रेड परसेंट इलाज हो जाए।
पैप स्मीयर से बच्चेदानी का कैंसर पता चलता है?
दूसरा एक सर्विक्स का, सर्विक्स जो है यूट्रस का जो बिल्कुल सबसे नीचे वाला पोर्शन है उसको हम लोग सर्विक्स बोलते हैं ना।
सर्विक्स का। ओके। हम्म।
और इसके लिए एक वैक्सीन भी है, जैसे हम बच्चों को वैक्सीन कराते हैं टाइफॉइड के लिए, हेपेटाइटिस के लिए कि इन्फेक्शन ना हो।
हाँ हाँ। यंग गर्ल्स के लिए आप सजेस्ट करते हो?
यस, आजकल 11 साल की उम्र में के बाद जो है यंग गर्ल्स को ये वैक्सीनेशन लगाया जाता है।
एक इंजेक्शन लगता है?
एच पी वी वैक्सीन, तीन डोजेस होती हैं।
ओके।
यंग जो 11-12 साल, 14 साल से कम की लड़कियां हैं उनको दो डोजेस लगती हैं। 14 साल के बाद 35 साल की उम्र तक की लेडीज़ को ये वैक्सीन दिया जा सकता है, जिससे कि यूट्रस के कैंसर का, सर्वाइकल कैंसर का चांस जो है 95% रिड्यूस हो जाता है। जो बाकी यूट्रस की हम लोग बात कर रहे थे, इंटरनल लेयर थिक हो जाती है, उसका कनेक्शन है रेगुलर पीरियड्स के साथ। तो जिन लेडीज़ को पीरियड्स रेगुलर नहीं आते वो इस चीज़ को इग्नोर ना करें, वो डॉक्टर से टाइमली ट्रीटमेंट लेते रहे ताकि उनको time to time period proper आता रहे।
हम्म।
क्योंकि जब period time to time proper ना आए तो फिर यूट्रस की जो इंटरनल लेयर है जिसको एंडोमेट्रियल कैंसर कहते हैं, वो चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। सेकेंडली, जो यूट्रस की कैंसर का रिलेशन मोटापे से भी है।
हम्म।
जो लेडीज़ ओवरवेट होती हैं, जिनका अंदर शरीर में चर्बी ज़्यादा होती है, उनके अंदर यूट्रस का कैंसर होने का भी ज़्यादा चांस होता है, क्योंकि यूट्रस जो चर्बी के अंदर ईस्ट्रोजन हार्मोन एक्सेस में बनता है, इससे जो यूट्रस की इंटरनल लेयर है वो थिक हो जाती है, पीरियड्स की इरेगुलरिटी के ज़्यादा चांसेस होते हैं, पॉलीसिस्टिक ओवरीज के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो ये सब होने से जो है यूट्रस के कैंसर के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो अगर हम ओवरवेट अवॉइड करेंगे, इरेगुलर पीरियड्स अवॉइड करेंगे या टाइम टू टाइम उसका इलाज करते रहेंगे, तो हम यूट्रस का कैंसर भी अवॉइड कर सकते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर लवलीन, और मुझे लगता है कि बहुत अहम जानकारी आपने साझा की हमारे दर्शकों के साथ। और जो लड़कियां या जो महिलाएं डरती हैं कि अरे रसौली है, सिस्ट है, डरने की ज़रूरत नहीं है, वाटरी है तो डरने की ज़रूरत नहीं है, हैं, पर फिर भी चेकअप ज़रूर कराना चाहिए, डॉक्टर को डायग्नोज करने दें कि ये वाटरी है या ख़तरनाक तो नहीं है, उसके बाद ही आगे इलाज हो सकते हैं।
ज़्यादातर प्रॉब्लमेटिक नहीं होती हैं। बिल्कुल, बिल्कुल ठीक।
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर लवलीन। और मुझे लगता है कि जो महिलाएं रसौली यानी सिस्ट की प्रॉब्लम से जूझ रही होंगी उनको इस वीडियो से काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। डरने की ज़रूरत नहीं है, डॉक्टर के पास जाएं, चेकअप कराएं और अगर ज़रूरत है तभी डॉक्टर भी सर्जरी की सलाह देते हैं। Sehatnama with Rajinder को देखने के लिए शुक्रिया। सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। शुक्रिया।